सातना शिरी वाहे गुरू सहब जीओ परम सनमान्यो गुरूरू गुरू खाल्सा सास अगजी वाहे गुरू जी का खाल्सा वाहे गुरू जी की फते बाल गुरू गोबिंदराय जी पटना शहरतों कांशी अयोध्या होंदे होए शिरी अनंदपुर सहब वल चल पए रस्ते विच बहुत संगता ने उना दे दर्शन कीते गुरू जीने गुरीबा नू बहुत दान दिता अते संगतियां मनो कामनावां पूरियां कीतियां एदर रस्ते विच ओनानू शिरी गुरू तेग भादर जी दा खत मिलया जिस विच ओनाने लिख्या सी के आप जिने ओन विच थोड़ी देर कर दती है मैं दिल्ली विखे और अंग जेवदी हवेली विच कैद हाँ अते होन मैं शहादत देनी है इसलई पिच्छों सारा बंदोबस्त तुसी समालना है एदर शिरी गुर तेग भादर जी हिंदू तरमनो रखन कारन आपने उते प्यान के रहानो वर तौन लगे हन आपने नामनो सचा वखोन वास्ते तरम बचोन वास्ते ऐसी भादरी कीती जिस परकार इस दुनिया उते कोई भी नहीं कर सकदा है केवल गुरू जी आप ही पहर सुड़ देतियां सन ओ छिलां उते जाके डिगियां जिस था कुछ सिख मजूद सन एक सिख ने ओ छिल लेके अपने मूँ विच पाली जादो हो उसनों चुपन लगा ता बड़ा स्वादी रासाया गुरू जी दे सीत पर सादा उसने जाद अहार किता ता तरों थी प सूरज चड़या ते हनेरा दूर होया ता दे तुरक बाशादे बंदे आये ते उते पहुंच गए जिते शांत सुरू सादगुर जी बैठे सन साद संग जी एताप जान देई हां के और अंग जेब ने गुरू जी नू प्रेत वाली हवेली विच कैद करदता सी प्रेत गुरू जी दा कुझ भी विगाड ना सकया अते गुरू जी दे चर्नी पैगया गुरू जी पारी सोख पा के बैठे सन एस तरह सुणके बाशा ने गुरू जी नू बिलाया तुरक बाशा ने हरदे विच हाठतार्ण किता होया सी जाद उस पावन विचों बार निकले ता सारे सिख संगी ता दोना नू मिले शक्ती प्राप्त सिखने गुरुजी दे चर्नावते सिर्तर के बंदना किती ते दो में हथ जोड के बोलेया हे सद्गुरुजी क्यों दुख सहिए मैंनो अपने नैना दे इशारे नाल के देओ मैं सब प्रकार समरत था जो चाहां कर सकदा हां तुसी पर तक वेख लवो सौ हजार लखानू की गिंड़ा हां सारे तुर्क ते तुर्क बाशा सहित सब नू मार दियांगा बाकी इस दी संतान रहेगी नहीं मैं ऐसा कर्म करके वखावांगा इस वे जे कुछ देरी वेखो होर कारे करांगा आप आग्या कहो दिलियत लहौर दो वड़े स्थान हन जिना विज तुर्क दा महान जोर है इस तरियाद पुत्र पुत्रियां सहित सारे मलेश इना नगरां विज परवारां सहित वस्दे हन दोवा नगरां दी जिनी तरती है ओनी ही अपने हथां दे चोकल लवाँगा वड़े जोर नाड एना नगरां वुटकरावाँगा ते सारे करांव तोड़ दे आगा फिर मुदे करके देख दे आगा जिस करके दोष्ट फिर कुस्क ना सकन इस तरह मेरे विच विशाल शक्ती है इस समय अपना बचन करो आप जीदा अनादर कर दे हन माड़ी मातवाले तुरुक कुझ भी विचार दे नहीं हन चौकीदार चारे पासे खड़े हन कैयाद करके बहुत दुख देना चौन दे हन इना पासों क्यों अपमान सहिए ऐसी करांगा के तोड़े पैरी पैजन गे गुरुजी सिखपासों इस तरह सुनके मुस्कुरा पए उस दी बाँ फड़के गुरुजी ने हाथ नाल दबाई जेड़ी उस वे शक्ती आई सी सारी खेच लई ते उस दा स्रीर शक्ती हीन हो गया जिमे गनेदार आस खेच लेंदे हन चूरा रह जन्दी है रास बगैर होनते सोट देंदे हन जाद मन विच ए समझया के सार रहत हो गया हां पैली शक्ती हिर्दे विच पैंदी नहीं है ता हिर्दे विच कुम्ला के सोचया एक ही हो गया है सादगुरु जी ने कहा जिमे भी तो अथों हुंदा है करो एना दोमे वडे नगरानू टकरा देो एस तरह सुनके हाथ जोड़के बोलिया ते गुरु जी दे मुखवाल वेह के दीन हो गया बनान टौन वाले तुसी जगदे मालक हो जो चाहो कर दे हो तुसी सारे आदे करता हो तो अड़ी महिमा ते वड़ा परताब नहीं समझे हाँ ते मैं अपने आपेनू जणाया है के गुरु जी दी होन मैं सहता करांगा सारे दोखी तुरकानू मार देांगा एना दे नाल ऐसी करांगा जड समेत सारे तुरक रूपी ब्रेचनू पूट देांगा जड मेरे विच पारिशक्ती आगी सी तामय यथारत बचन उचान की तेसन आप जीने होन मेरी बानू नपया है जिस नाल मैं आव यक्ती हो गया हां ते सारी शक्ती जांदी रही है जेडे मेरे विच हंकार आया सी ओ सारा नाश हो गया है जिमें चौदे हो ओस्तरा ही आप वरतारा करते हूं तुसी तीरश सहित महान गंभीर हो तो अड़े पर्योजन नू कौन जान सकदा है तो विखवेच की होना है ऐसा बिरतात राच दे हो कोई भी इस परकार जान नहीं सकदा है शिरीगुर तेग भादर जी ए सुनके उसनू कह के सारी गलतों जानू किता शर्दातार के तू नाडाया सी ते सिखी तरम नू पली परकार निबाया है फिर तुरकां दी कुटाल रीती नू वेख के माने वीच वड़ियां गिनतियां गिनता सी साडे वेच तू शांका किती ए समराथान जा नहीं एस कार के असी गन्य दे जुठे चलके तेरे वाल सुटे सान की तू पहला गन्य नहीं सी वेखे तू गन्य दा स्वाद विखन वास्ते इच्छाता अर्न किती, ते मूँ विच साड़ी जूठी चलनू पाया, जाद तो अडे विच शक्ती आ गई, जिस शक्ती नू तू होन विखोना चोंदा सी, जिस समुंदर विच्चों कुझ जालावे, फिर ओहो जल, समुंदर दे अगे ही अपना हंकार जनावे, ते अपने आपनों कहके बियान करे, जिस तो शक्ती लई है, उसनों ना जाने, जिनी सेवा करके तेरे वे शक्ती आई है, ओ शक्ती की इस तरह नहीं कर सकती है, इस प्रकारती सोजी नहीं जानी है, मैं करदे मांगा केहा है, सादगुरु जी जिमे किर्द करदेहन, सेख उस दा किसे तरह वितरक ना करे परसन हो के गुरु आग्यानुसार रहे ओहो सिख असानी नाड मुक्ती दा अधिकारी हो जान्दा है। अपने गुरु जी नू सरफ सम्रत जान के सब कार्ज करे थोड़ी बुद्धी वड़ा सिख हंकार क्यों तार्न करे। इस करके शिरी करतार दा सिम्रन करो ओहो ही सब जीवन दा अधार है। गुरु जी ने इस परकार सिख नू समझाया ते ग्यान अते गती देन वाले गुरु जी फिर चले गए। कई चौकेदार सिपाही हथ्यार लाके नाल चल पए। तकडाई रखन वासते औहो गुरु जी दे चारे पासे होके नाल नाल जा रहे सान। ते अपना जोर वखा रहे सान। हौली हौली रावे चल दे जा रहे सान। कुझ कुशिक जीना दे पिछे सान। शीरी साथगुरु जी ताद ओथे जा पहुंचे जिते तुर्क बाशादे केले दे उच्चे दरवाजे सान। फिर दरवाजे दे अंदर परवेश कर गए ओथे सारे सूर में शस्तर फड़ के खड़े सान। पथरदा मनोहर दरवाजा बणया सी जिस उते चितर काराने विशाल चितर हुकरे होई सान। ओस्थां तो लांके अंदर चले गए जिते दुष्टादी कचैरी लगी होई सी। गुरुजी थे नाड सेख ते चौँकीदार सान। ते वड़े वड़े सरदार वेख रहे सान। अनेका हिंदुवते तुर्क वेख रहे सान। अती ओगण बारे कुझ नहीं विचार दे सान। शिरी गुरुजी ताद कचैरी वेज दाखल होई ता ओथे चौँकी विशा जिस चौंकी उते सुई नाल कड्या हुया उजल कपड़ा विच्छा हुया सी उस चौंकी उते सद्गुरुजी बैठ गए सारी कचैरी परिहोई सी हीरें मोतियां दी सुन्दर चमक दमक सी वाहिगुरुजी का खाल सा वाहिगुरुजी की फते